Hello Family दोस्तों दिल से दिल तक JD Channel के प्रती आप सभी के ओर से मिलते बेहदे प्यार के लिए हम तै दिल से आप सभी के शुक्रुखजार हैं दोस्तों पिछले कई हफ्तों से आप सभी दोस्तों के ओर से हमारे चैनल द्वारा अपलोड किए गए हर एक एपिसोड को आप पसंद कर रहे हैं और हमारा कंटेंट आप सभी के दिलों तक पहुंच रहा है उसकी हमें बेहदी खुशी है भारत के वेस्टन जोन के गुजरात कच्छ भूज से दिल से दिल तक जेडी चैनल पर मैं जितेश दवे आप सभी दोस्तों को नमस्कार प्यारेस्ट रेर गाना आप सब के लिए पेश करें उससे पहले एक प्यारास एनाउंस्मेंट आप सभी दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमें फिर से बेहदी बहुत बड़ी खुशी होने जा रही है दोस्तों आप सब जानते हैं कि दिल से दिल तक जेडी चैनल के हमारे हर एक मौमद रफीज साब के एपिसोड के आखिर के एक स्पेशिल सेगमेंट में आप सब पसंद करते हैं हमारे विचार बिंदू को सुननेगा तो दोस्तों आप सभी के इस विचार बिंदू के सेगमेंट को पसंद करने के कारण हमें एक नई प्रेड़ना मिली है और हमा अब से दोस्तों हमारे इस चैनल पर विचार बिंदू की तरह मोटिवेशनल ठोट मोटिवेशनल को पेश करेंगे दोस्तों अगर हमारे विचार बिंदू वाले सेगमेंट को आप पसंद करते हैं तो हमारे इस चैनल को हैपी 24.365 स्क्रीम पर जो दिख रहा है उस नाम के चैनल को भी आगर आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में भी दे दिया है तो आए दोस्तों आज का हमारा स्पेशिल कंटेंट तरन्नुमे रफीका आप सब के लिए पेशे खिद्मत है साल 1966 में एक फिल्म आई थी फिल्म का नाम था दो बदन फिल्म दो बदन के लिए अविने दिया था मनोज कुमार जी, आशा पारेग जी, सीमी गरेवाल जी और प्राण सहब ने फिल्म दो बदन के लिए गीतकार थे शकिल बदायूनिस सहब और इस फिल्म के लिए संगीत दिया था रवी सहब ने फिल्म दो बदन के लिए संगीतकार रवी सहब ने कुल मिला कर साथ गीतों को रेकोर्ड किया था जिन में से छे गाने रेकोर्ड पर रिलीज हुए थे जिन में नसिब में जिसके जो लिखा था बड़ी दुनिया में आखिर दिल को समझाने कहा जाए रहा गर्दिशों में हर दम मेरे इश्क का सितारा लो आ गई उनकी याद वो नहीं आये जब चली ठंडी हवा मत जैयो नोकरिया छोड़ गे इन सभी पॉपिलर छे गीतों के साथ साथ रवी साहभ ने एक गाना कंपोस किया था सात्वा गाना जो सिर्फ स्क्रीन पर दिखाया गया था बेग ग्राउंड के तोर पर इस गीत का कभी भी रेकोर्ड रिलीज ना हो पाया मौमद रफी साहब ने इस गीत को गाया था तरन्नम में किसी भी रिदम के प्रयोग के बीना इतना सुरिला गीत था ये रवी साहब का अगर ये गाना पूरा रेकोर्ड होता तो नजहाने प्यार करने वालों के दिलों तक ये गाना कौन से जजबातों के साथ दिलों की गहराईयों तक उतर जाता सिर्फ मुखड़ा बना था इस गीत का पेश करते हैं आप सब के लिए इस जहां से प्यार मिट सकता नहीं दो बतन दो आत्माए मिल गई ये पखेरू प्यार के संसार के अब कभी मिलकर बिच्छड सकते नहीं अब कभी मिलकर बिच्छड सकते नहीं तो आईए दोस्तों अब वक्त हो चला है आज के विचार बिंदु का हालात को ऐसे मत होने दे के होसले ठक जाए होसले ऐसे रखिए के हालात ठक जाए दोस्तों कैसी लगी मौमद रफी साब की जिवन यात्रा के साथ जूड़ी हुई आज की ये हमारी कहानी यह हमें जरूर से लिख करके भीजिएगा आप सभी के कमेंट्स के लिए रहते हैं हम मुन्तजिर दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारे वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेर करें अगर आप चाहें तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और हाँ बेल नोटिफिकेशन और आल के बटन को जरूर से क्लिक करें आप सभी को हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाय करेंगे दोस्तों मिलेंगे मुहमद रफी साथ की कला यात्रा के साथ जूड़ी हुई बिल्कुल ऐसी प्यारी सी नई तरो ताजा सी कहानी के साथ तब तक बाबाई टेक केर सेव वोटर सेव अवर मदर अर्थ करेंगे प्यारी सी